इस बात को समझने के लिए आप लोगों को एक concept समझना पड़ेगा अभी before you see this point एक बार एक point या दखिये सवाल आता है कि सर कौन sale of goods act को बदल सकता है इस बात का जबाब अगर जानना है तो आप लोगों को जानना पड़ेगा schedule 7 schedule 7 of the constitution of India will answer this question who can change what I repeat who can change what depends upon schedule 7 of the constitution of India आप बोलोगे सर समझ नहीं आया कि क्या लिखना चाहरे हो चलो एक बार observe करी भारत में कौन किस matter पे law बनाएगा ये बात schedule 7 of the constitution of India में पूरे constitution में 12 schedule है 12 schedule को कहते है 8 plus 4 तो किसी ने कहा कि सर schedule को 12 बोलिए 8 plus 4 कहने का क्या मतलब बनता है तो schedule को जब भी बोला जाता है तो हम लोग बोलते हैं कि भाई 12 schedule है भारत के constitution में 8 plus 4 schedule है तो 8 plus 4 जो constitution जानते हैं उनको पता चल रहा होगा कि मैं क्यों बोल रहा हूँ ओके 8 original थे और 4 amendments यही था ना तो originally 8 schedule थे और बाद मैं 4 schedule जोड़े गए यह सुनो तो इसलिए कहते हैं 8 plus 4 साथवा schedule constitution का कहता है कि किस matter पे कौन law बना सकता है यह हमें एक list दे रहे है तो आप ने कहा कि ठीके सर बताइए list क्या है तो बोला देखो जी तीन list हम आपको देंगे बोला कौन कौन से list है one is called the union list, second is called the state list and third is called the concurrent list तो आपने कहा कि ठीके सर लिस्ट तो समझ में आ गया कि आप तीन लिस्ट दिये बोले यह तीन लिस्ट दिखाई दे रहा है बोले यहां पर entry दिये होंगे ओके जो matter जिस list में लिखा हुआ है उस पे वो law बनाएगा यानि कि कोई matter अगर union list के entry में मिल रहा है तो इस पे law बनाने का अधिकार पार्लेमेंट को है अगर कोई matter state list में लिखा गया है तो उस पे law कौन बना सकता है state list nature तो आप कहेंगे सर उस पे law बनाने का अधिकार होगा state legis nature को तो the state list nature will be capable to make the law on that point तो माल लेते हैं कि अगर कोई state list का matter हो तो उस पे UP law बना सकता है, बिहार law बना सकता है, जहरकन law बना सकता है, केरला law बना सकता है तो ये depend करेगा state list पे अगर कोई भी matter concurrent list में लिखा गया है तो उस पे law कौन बना सकता है बोथ concurrent list पे law बनाने का अधिकार बोथ के पास है मतलब सर मतलब center भी law बना सकती है उस पे और state भी तो पहला question उठता है कि sale of goods act को UP बदलना चाहता है अपने अनुसार Parliament का बनाया हो लो है लेकिन UP आज sale of goods act को UP में अपने business को देखते हुए UP sale of goods act में amendment करना चाहता है Can UP amend sale of goods act? Yes, please remember because it is a concurrent list का matter है तो sale of goods act अगर concurrent list का matter है तो इंडिया का हर state अपने अनुसार इसको change कर सकती है बदल सकती है, amend कर सकती है Just because of the one reason, because it is a matter of concurrent list Concurrent list का matter होने के कारण इसे इंडिया का हर state बदल सकती है क्या Parliament भी से बदल सकती है? Then your answer will be yes sir, even the Parliament is also competent to change it अगर आज को Parliament को किसी section को बदलाव करना होगा तो Parliament भी से amend कर सकती है The reason is very much clear Because it is falling under the ambit of concurrent list Concurrent list में fall करने के कारण जो है इसे Parliament भी बदल पाई लेकिन एक बहुत important point है कि generally तुम लोग जब CPC limitation ये सब देखते हो तो उन लोगों की एक entry होती है कोई भी concurrent list में एक ही entry में fall करोगे न ये क्या है? सोगा की दो entry है Entry नमर 6 सुनिएगा कि वो क्या कहने वाले हैं ठीक है? transfer of property तो please हम लोग लिख लेते हैं जो उन्होंने कहा एक बार लिख लेते हैं क्या conclusion निकालेंगे दो मिनिट में देखते हैं सो इनका कहना है कि सर entry नमर 6 में एक word लिखा गया है transfer of property लेकिन agriculture land इसमें नहीं आएगा यही कहा न? बोला सर अगरी कल्चर लेंड नहीं entry 6 deals with transfer of property अब entry नमर 7 में है contracts ओके? दो वर्ट देखिएगा generally अगर CPC को ढूमना होगा ना तो entry नमर 13 देखोगे तो entry नमर में सीधा सीधा लिखा है CPC limitation यह सो लो CRPC देखना होगा तो वाँ CRPC entries में मिलते हैं लेकिन सोगा directly word कहीं नहीं लिखा गया है लेकिन word क्या लिखा गया है entry number 6 में है transfer of property और entry number 7 में है contract लेकिन मुझे यह बताओ can I say contract of sale is a contract मैं जानना चाहता हूँ section 4 जितने जानकार यहां बैठे है एक लाइन जीनों ने पढ़ा था section 4 का can I say sale is a contract if sale is a contract it means that it will be covered under entry number 7 the first point if sale is a contract it will fall under entry number 7 yes or no तो आपने का कि sir इसका मतलब है entry number 7 में fall करेगा getting it तो आपने का right और मैं यह बताओ कि sale में क्या property transfer होती है या सिर्व दुवा मिलती है तो आप कहते हो कि sir देखो चाहे visible हो या invisible हो property तो आती है ओके property तो वहाँ पे transfer है can you think about the sale without transfer of property sale means you are dealing with transfer of property तुम कोई भी sale उठा के मुझे रिखाओ वहाँ कुछ ना कुछ transfer हो रहा है सोच के देख लो और यहाँ पे sale किस चीज़ का है goods का तो goods का जो ownership है जो right है वह एक परसन से दूसरे परसन में transfer हो रहा है तो केना जैसे sale is a transfer of property जो हाँ या ना मै इतना जानना चाहता हू तो यह जो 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 then you say sir transfer is definitely yes every sale is a transfer of property so if sale is a transfer of property can I say sale of goods act will fall under entry 6 also yes or no then your answer is yes sir if it is a transfer of property because every sale is a transfer of property it deals with the transfer of property no doubt movable property no doubt goods लेकिन प्रपटी तो है ना तो जब कोई भी sale का मतलब है transfer of property मतलब सोगा falls under entry 6 also that's why two entries have been used to deal with सोगा one entry for the contract because every sale is a contract and the another entry is for transfer that is entry number 6 तो concurrent list के दोनों entry में सोगा fall करता है 6 में भी और 7 में भी लेकिन fall कौन से लिस्ट में कर रहा है concurrent list में और concurrent list में fall कर रहा है तो इसमें कौन लॉव बना सकता है both तो आज की तारीक में अगर UP सोगा को बदलना चाहे तो बदल सकता है बिहार बदलना चाहता है sale of goods act हो तो बदल सकता है वहाँ पे goods does not include wine यह सुनो तो वहाँ goods में शराब नहीं आता यह सुनो गुजरात में goods में शराब नहीं आता बट दिली में ऑपा ट으면 किएि नहीं आता remember the line very carefully you will have to understand the point very carefully तो आप अगरआप relaxed होके सोचे तो आपको जवाब मिलता है कि राइड सर्फ It means that a state can change the things according to their own needs because it is falling under the concurrent list Is this point clear to all of you?